ओम शांति। आज 19 मार्च 2022 है और आज बाबा हमें अपने अव्यक्त इशारों के द्वारा फिर एक बार हम अवतार हैं यह निश्चय करा रहे हैं। पहले भी बाबा ने कई बार इस विषय पर बताया है, लेकिन आज जानते हैं विशेष बाबा के Avyakt Ishare. इसी निश्चय और नशे में रहो कि हम टेम्पररी समय के लिए सेवा अर्थ इस साकार शरीर में आए हैं, अवतार हैं, आए हैं, अब जाना है। यही स्मृति उपराम और अपरम अपार प्राप्ति की अनुभूति कराने वाली है। एक तरफ उपराम, दूसरे तरफ अपरम अपार प्राप्ति, दोनों अनुभव साथ साथ हो। तो आज बाबा ने अवतार कहते हुए हमें दो बातें ध्यान पे दिलाई हैं। पहली बात तो बाबा ने अंडरलाइन कराया निश्चय और नशा, और दूसरा उपराम और अपरम अपार प्राप्ति। इन दोनों को ही आइए थोड़ा गहराई से समझते हैं। सबसे पहला निश्चय और नशा। तो बाबा ने हमेशा कहा है कि जिसका निशाना फिक्स होता है, लक्ष्य बाधित जो होता है, वो कभी भी अपने निश्चय पर से हिलता नहीं, और निश्चय होता है तो ही हम नशे में रह पाते हैं, और जब नशा होता है तो ही निशाने तक पहुंच पाते हैं। तो निश्चय बाबा ने कहा है, पहला तो ये कि मैं आत्मा इस दुनिया की नहीं हूँ, मेरा अनादि स्वरूप अनादि घर में निराकार है और मैं आदि स्वरूप में देव आत्मा हूँ, इस संसार में टेम्पररी सेवा अर्थ हूँ। तो ये है पहला स्वयं पर निश्चय। दूसरा निश्चय कि मुझे मुझसे सेवा कराने वाला और मुझे अपरम अपार प्राप्ति कराने वाला परमात्मा, वो मुझे जो कह रहा है वो सत्य है। इससे भी हम उपराम और अपरम अपार प्राप्ति अनुभव कर सकते हैं। तीसरा निश्चय ड्रामा पर, क्योंकि अगर ये ड्रामा की घंटी ना हो तो बाबा कहते हैं बच्चे अलबेले बन जाएं, बच्चे अभी भी फंसे रहेंगे। तो उपराम बनने में ड्रामा पर ये निश्चय भी हमें बहुत मदद कराता है। और प्राप्ति बाबा तो करा ही रहे हैं, लेकिन साथ-साथ ये ब्राह्मण परिवार भी हमें बहुत प्राप्तियां करा रहा है, क्योंकि यही परिवार हमारा मधुर संबंध बनाता है जो कि सतयुग में दैवी संबंध बन जाता है। तो ये चारों ही बातों पर निश्चय अगर है तो हम उपराम और अपरम अपार प्राप्ति का अनुभव कर सकते हैं और उस नशे में रह सकते हैं।
साथ ही साथ उपराम और अपरम अपार प्राप्ति। कई बार उपराम तो हो जाते हैं लेकिन बहुत रूखा सूखा सबसे किनारा कर लेना, बाबा ने ये कभी नहीं बताया। बाबा ने कहा है एक तरफ उपराम तो बैलेंस, प्राप्ति, खुशी, न्यारापन और प्यारापन, ये सब बातें यथार्थ रूप से हों। यही आज हम सारा दिन चिंतन और अभ्यास करेंगे। ओम शांति।